नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel form fill up की knowledge में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा एसएससी कांस्टेबल जीडी का जो फॉर्म है ना, वह 24/11/2023 से FORM FILLUP start हो चुका है। इसमें जब आप FORM FILLUP करने जाएंगे तो FORM FILLUP करने में आपको बहुत बड़ी परेशानी नहीं आएगी, लेकिन फोटो और signature अपलोड करने में आपको थोड़ा इशू आएगा, क्योंकि फोटो और signature जो है ना वो सब लोगों को Resize करके जो केबी मांगा जाता है, जो फॉर्मेट मांगा जाता है, उसमें अपलोड करने नहीं आता है। तो इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि जो SSC GD में जो जिस फॉर्मेट में फोटो मांगा जा रहा है ना, उस फॉर्मेट में आप फोटो को Resize करके कैसे अपलोड करेंगे कि वो जो फोटो होगा वो 20 से 50 केबी जेपीजी में होगा और signature होगा 10 से 20 केबी जेपीजी में होगा। दोस्तों ये अपलोड करने से पहले आपको मैं इसका नोटिफिकेशन में दिखा देता हूं कि कैसा फोटो अपलोड करना है। तो एसएससी के द्वारा बताया गया है एनेक्सर 3 में कि जिस मतलब जिस फोटो में आप इस तरह से दिखते हो यही फोटो अपलोड करना है, ऐसा फोटो नहीं ऐड करना है जिसमें जो है ना 2-3 कलर हो। देखिए यहाँ पे व्हाइट बैकग्राउंड बताया गया है, तो जरूरी नहीं है कि आपको व्हाइट बैकग्राउंड वाला ही अपलोड करना है, कोई भी बैकग्राउंड वाला अपलोड करेंगे तो चलेगा, लेकिन एक कलर होना चाहिए। जैसे कि मतलब अगर आपके फोटो के पीछे ब्लू बैकग्राउंड है तो पूरा फोटो के पीछे ब्लू ही बैकग्राउंड होना चाहिए। इस तरह का फोटो जिसमें केवल आपका मतलब चेहरा दिखाई दे, इस तरह का भी नहीं अपलोड करना है। टोपी पहन के भी फोटो अपलोड नहीं करना है। Resize करते करते इतना कम केबी का नहीं कर देना है कि फोटो आपका दिखाई ही ना दे, जैसे कि ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं, इस तरह का अपलोड नहीं करना है। यहाँ पे आप देखिए चश्मा लगा के ये भी अपलोड नहीं करना है, इस तरह का भी अपलोड नहीं करना है, ये उल्टा फोटो अपलोड नहीं करना है। या आप देखिए यहाँ पे मोबाइल से फोटो खींचेंगे तो इस तरह का क्लिक करते हैं तो इस तरह का भी अपलोड नहीं करना है, या इस तरह का भी, या इस तरह का अपलोड नहीं करना है। आपको सिंपली अपलोड किस तरह का फोटो करना है, यहाँ पे देखिए एक्सेप्टेबल फोटोग्राफ, यानी कि इस तरह का फोटोग्राफी आपको जो है वहीं अपलोड करना है। दोस्तों ये फोटोग्राफ अपलोड करने के लिए जो है ना इसका फॉर्मेट बोला गया है कि 20 से 50 के बी जेपीईजी या जेपीजी फॉर्मेट में फोटो होना चाहिए और 10 से 20 के बी में जेपीईजी या जेपीजी फॉर्मेट में जो है ना signature होना चाहिए। दोस्तों इस फोटो को आप जो है ना अपना कंप्यूटर से और मोबाइल से दोनों भी चीज़ से Resize कर सकते हैं। आप जो भी चीज़ को यूज करते हैं ना उसमें आपको सिंपली क्या है ना गूगल क्रोम ओपन करना है और उस पर सर्च करना है आपको Resize इमेज लिख के, यहाँ पे देखिए Resize इमेज लिख के आपको सर्च करना है। अब जैसे ही आप Resize इमेज लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का वेबसाइट आएगा। यहाँ पे आप देखिएगा तो बोलेगा देखिए रिड्यूस इमेज, यानी कि यहाँ पे W W dot reduce image dot com, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो ड्रॉप your image here और ब्राउज, और यहाँ पे सिलेक्ट इमेज का ऑप्शन है तो इस पे हम क्लिक करेंगे। सिलेक्ट इमेज के ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम सिलेक्ट इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो सिंपली क्या है ना कि सबसे पहले मुझे कोई इमेज सेलेक्ट करना होगा।
जो इमेज जो है ना Resize करने के लायक हो। तो हम यहाँ पे अपने डेस्कटॉप में आते हैं और आने के बाद आप देखिएगा कि सिंपली जो आपका फोटो है या signature है जो भी आप अपलोड करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए कि मुझे ये फोटो यहाँ पे देखिए, इस फोटो को हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए। इस फोटो को सिलेक्ट करने के बाद ये फोटो जो है वो मेरा एक सौ सतहत्तर दशमलव आठ के बी का फोटो है। अब इसको मुझे बनाना है किस फॉर्मेट में, तो 20 से 50 के बी में बनाना है। तो हम यहाँ पे ऊपर आएंगे और ऊपर आने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो विड्थ बोल रहा है इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, हाइट में भी कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, परसेंटेज में भी कुछ नहीं करना है, रिसोल्यूशन में भी कुछ नहीं करना है। और यहाँ पे ऊपर आएंगे, ऊपर में यहाँ पे फॉर्मेट में जो है दो फॉर्मेट बोला गया है, एक है जेपीईजी और एक है जेपीजी। तो हम यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेंगे और जेपीजी फॉर्मेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो क्वालिटी है तो मेरा 90 सेलेक्ट है, तो हम इतना ही रहने देंगे और 90 क्वालिटी पे ही हम Resize image पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम Resize image पे क्लिक करेंगे तो मेरा जो इमेज है वो सत्ताईस दशमलव एक तीन के बी का बन के आ गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं शुरू में जो मेरा इमेज था वो था एक सौ सतहत्तर के बी का और Resize करने के बाद ये आ रहा है सत्ताईस के बी का, यानी कि ये अपलोड करने के लायक है। अब यहाँ पे देखिए ये क्वालिटी है ना, इस क्वालिटी को हम यहाँ से 90 से अगर कट करके यहाँ पे 95 लिख दे रहे हैं और फिर Resize पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये 40 के बी का हो जा रहा है। और यहाँ पे देखिए इस यहाँ पे ये आउट ऑफ 100 है, ये जो 95 आप लिख रहे हैं ना ये आउट ऑफ 100 में लिखना है, यानी कि 100 से ज्यादा आपको नहीं लिखना है, ये 100 से ज्यादा लेगा ही नहीं। देखिए अब जैसे ही हम 100 सिलेक्ट करके किए तो मेरा 107 के बी का आ रहा है, यानी कि जो मुझे Resize करना है ना वो यहाँ पे देखिए, जैसे अगर मान लीजिए कि आपका केबी कम है तो आप यहाँ से क्वालिटी जो है ना बढ़ा के इमेज का केबी बढ़ा सकते हैं, या केबी अगर ज्यादा है तो मैक्सिमम लोगों का केबी ज्यादा ही होता है क्योंकि वो फोटो क्लिक करते हैं या स्कैन करते हैं तो ज्यादा ही होता है। तो हम यहाँ से देखिए मेरा जो है ना 95 करने पे अगर हम Resize कर रहे हैं तो मेरा एग्जैक्ट चालीस दशमलव एक नौ केबी का आ रहा है। तो हम यहाँ पे डाउनलोड इमेज पे क्लिक करेंगे। अब देखिए डाउनलोड इमेज पे क्लिक करने के बाद एसएससी कांस्टेबल जीडी का जो फॉर्म अप्लाई का मतलब वेबसाइट है उस पे जाएंगे और यहाँ पे चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। और चूज फाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद हम देखिए यहाँ पे डाउनलोड में आए और डाउनलोड में आने के बाद देखिए यहाँ पे हम इस केबी को, इस फोटो को Resize किए थे। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो मेरा फोटो है ये देखिए यहाँ पे सात बज के दस मिनट पे मैंने Resize किया था और यहाँ पे टाइम देखिएगा तो सात बज के ग्यारह मिनट हो रहा है और यहाँ पे डेट भी दिखा रहा है, टाइम भी दिखा रहा है, यहाँ पे भी डेट और टाइम दोनों दिखा रहा है। तो हम यहाँ पे इसके ऊपर करेंगे, ये मेरा अपलोड हो गया। अब यहाँ पे जो है signature अपलोड करना है, signature का जो बोल रहा है यहाँ पे फाइल साइज वो 10 से 20 केबी और जेपीईजी और जेपीजी फॉर्मेट में बोल रहा है। तो हमको फिर से इसी यहाँ पे रिड्यूस इमेज वाला जो वेबसाइट है ना इसी के ऊपर हम यहाँ पे आ जाएंगे। अब देखिए हम इसके ऊपर यहाँ पे आ गए। अब यहाँ पे आने के बाद जो हम यहाँ पे इमेज सेलेक्ट किए थे हम सबसे पहले इसको कट करेंगे और कट करने के बाद फिर से सिलेक्ट इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे और सिलेक्ट इमेज के ऊपर क्लिक करने के बाद जो है ना हम यहाँ से अपना एक signature खोजेंगे। जो signature मुझे Resize करना है उस signature को हम यहाँ से क्या है ना कि सबसे पहले खोज लेंगे। देखिए ये मेरा signature है, ये कितने केबी का signature है, तो दो सौ छप्पन केबी का मेरा signature है और बनाना है मुझे 10 से 20 केबी। तो हम यहाँ पे नीचे आएंगे, जैसा कि मैं आपको पहले ही बताया हूँ यहाँ पे विड्थ, हाइट, रिसोल्यूशन, परसेंटेज, इसमें कोई छेड़छाड़ करना है और यहाँ पे फॉर्मेट में जेपीजी सिलेक्ट करना है। क्वालिटी हम सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है ना कि क्वालिटी हम यहाँ पे 80 कर ले रहे हैं और 80 करके हम Resize कर रहे हैं। अब जैसे ही हम क्वालिटी 80 करके Resize किए, ये मेरा 21 केबी का आ रहा है, यानी कि हमको 80 से भी थोड़ा और कम करना होगा। तो हम यहाँ से इस 80 को जो है ना 75 कर देंगे और 75 करने के बाद Resize करेंगे तो यहाँ पे जो मेरा है ना अठारह दशमलव दो एक केबी का आ रहा है, यानी कि ये अपलोड करने के लायक है। अब मान लीजिए कि अगर ये 75 हम ना करके यहाँ पे 100 कर दें तो 100 पे Resize करने पे ये कितने केबी का, 144 केबी का आ रहा है, यानी कि ये अपलोड नहीं होगा। तो मुझे जो है ना यहाँ पे 75 भी थोड़ा ज्यादा हो रहा है, तो हम यहाँ पे 73 करके और यहाँ पे Resize image के ऊपर क्लिक करेंगे। अब मेरा ये होगा सत्रह दशमलव पाँच पाँच केबी का। हम यहाँ पे डाउनलोड इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे, ये मेरा जो है ना यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्रह दशमलव पाँच केबी का जो है ना इमेज डाउनलोड हो चुका है। अब मुझे अपलोड करना है 10 से 20 केबी। हम यहाँ पे चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो है ना हम डाउनलोड में आएंगे। अब डाउनलोड में आने के बाद आप देख सकते हैं पच्चीस ग्यारह दो हज़ार तेईस को सात बज के तेरह मिनट पे जेपीजी फॉर्मेट में अठारह केबी का signature हमने बनाया है और यहाँ पे डेट देख सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पे सात बज के चौदह मिनट हो रहा है, पच्चीस ग्यारह दो हज़ार तेईस यहाँ भी डेट दिखा रहा है। तो हम यहाँ पे सिंपली इसके ऊपर जो है ना क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही मेरा फोटो और signature दोनों अपलोड हो गया। अब जैसे मान लीजिए कि बहुत सारे लोगों का डाउट होता है कि यहाँ पे जो केबी है ना ये 20 से 50 केबी मांगा जा रहा है, यानी कि बहुत कम मांगा जा रहा है। जैसे देखिए 20 से 50 केबी बहुत कम केबी हो जा रहा है और कितने लोग अपने मोबाइल से फोटो क्लिक करते हैं फॉर्म भरने में तो उनका एमबी में फोटो मतलब फोटो आ जाता है। तो जैसे यहाँ पे देखिए मान लीजिए जैसे देखिए यहाँ पे ये अपलोड करना है कितने केबी का, जैसे देखिए यहाँ पे अपलोड करना है 10 से 20 केबी का और ये है दो सौ छप्पन केबी का। इस दो सौ छप्पन केबी को आप भुला जाइए। ये मान लीजिए कि यहाँ पे जो है ना क्वालिटी सबसे कम, मान लीजिए कि 10-20 क्वालिटी करने पे ये जो आ रहा है ना आपका बन के आ रहा है कम से कम 100-200 केबी का। तो फिर आप किस तरह बनाएंगे, तो फिर क्या करेंगे ना कि जितना केबी का आपको सबसे कम मिनिमम पे आ रहा है ना उतना ही पे आपको डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद जिसको आपने मिनिमम केबी कर मतलब मिनिमम परसेंटेज करके Resize किया था ना उसको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे शुरू में हमने सिलेक्ट किया था वो था एक सौ छप्पन केबी का, अब हो गया ये एक सौ पैंतालीस केबी का। तो अब इसको सिलेक्ट करेंगे। अब इसको सिलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे क्वालिटी यहाँ पे जो सिलेक्ट करना है वो मिनिमम सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे देखिए करेंगे तो ये आ रहा है अस्सी केबी का। तो फिर से हमको इसी को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद फिर से हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे मतलब Resize image को ही बार बार Resize कर करके कर करके आपको वहां तक पहुंचाना है। और फिर यहाँ पे सिलेक्ट इमेज पे क्लिक करेंगे।
तो देखिए पहले था हमारा 145 केबी का, अब हो गया यहाँ पे 80 केबी का। तो फिर से इसके ऊपर सेलेक्ट करेंगे और फिर से उसके ऊपर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे फिर से Resize करेंगे तो आप देखिए 45 केबी का। तो इस तरह से आप मतलब Resize कर करके कर करके उसको डाउनलोड करके फिर Resize इमेज को ही Resize करेंगे, फिर Resize इमेज को ही Resize करेंगे ना, तो आपका जो SSC GD कांस्टेबल 2023 वाला फॉर्म है ना, ये मतलब इस तरह का फॉर्मेट में आ जाएगा। देखिए फोटो जो आपका होगा ना, वो मैं यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि आपका इमेज जो होगा वो 24 अगस्त 2023 के बाद का होना चाहिए, उससे पहले का नहीं होना चाहिए। तो आपको अपलोड करने के बाद सिंपली यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है और और कुछ यहाँ पे नहीं मांग रहा है। रही बात फोटो का, तो फोटो का बैकग्राउंड एक बैकग्राउंड होना चाहिए और जो है ना जरूरी नहीं है कि व्हाइट बैकग्राउंड, इसके ऊपर कोई डेट और नाम नहीं भी लिखा होगा तो भी ये चलेगा। और यहाँ पे आपको नीचे में आना है और यहाँ पे I agree करके यहाँ पे कैप्चा भर के यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो आप एप्लीकेशन फॉर्म में जो है ना आगे बढ़ जाएंगे। तो I hope आज की इस वीडियो में आपको पता चल गया है कि SSC GD कांस्टेबल 2023 का जो फॉर्म है इसमें आप फोटो एंड signature कैसे Resize करेंगे। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल form FILLUP की knowledge. जय हिंद, जय भारत।